नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे हिंदी के आधुनिक काल पर प्रकाश डालिए, अर्थात हिंदी विषय का या फिर हिंदी साहित्य का जो चौथा काल है, जिसका नाम है आधुनिक काल, अर्थात वर्तमान काल, इसका आविर्भाव क्यों हुआ, यानी कि इसका आविर्भाव क्यों हुआ, इसकी शुरुआत क्यों हुई, ऐसा क्या आन पड़ा जो हिंदी में आधुनिक काल का जन्म हुआ। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में तथा हिंदी एमए व बीए की परीक्षाओं में तथा यूजीसी नेट की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो हम आधुनिक काल पर प्रकाश डालते हैं। आधुनिक हिंदी कविता का प्रारंभ, यानी कि आधुनिक हिंदी यानी कि वर्तमान काल की हिंदी कविता का प्रारंभ 1900 से माना जाता है। यह काल अनेक दृष्टियों से महत्वपूर्ण है। इस काल में हिंदी साहित्य का चहुमुखी विकास हुआ, ठीक है ना, यानी कि आधुनिक काल में हिंदी साहित्य का चहुमुखी विकास हुआ, जो आदि काल में नहीं हो पाया था, जो पूर्व मध्य काल में नहीं हो पाया था, जो उत्तर मध्य काल में नहीं हो पाया था, वो विकास हुआ हिंदी का आधुनिक काल में। यह काल हिंदी साहित्य की अनेक प्रवृत्तियों एवं परिवर्तनों को लेकर उपस्थित हुआ। ये ये परिवर्तन हुए दोस्तों हमारे समाज में, समझे, परिवर्तनों को लेकर उपस्थित हुआ। जबकि इधर आदिकाल में राजा महाराजाओं के युद्धों का वर्णन, भक्ति काल में राम और कृष्ण का और निर्गुण ब्रह्म का वर्णन देखने को मिलता है, और श्रृंगार काल में क्या देखने को मिलता है, स्त्री का वर्णन देखने को मिलता है। परंतु जो देश के मुद्दे थे, देश के असली मुद्दे थे, वो हमें आधुनिक काल में तो प्राप्त हुए कविताओं के माध्यम से। इस काल में धर्म, दर्शन, कला एवं साहित्य सभी के प्रति नए दृष्टिकोण का आविर्भाव हुआ, यानी कि शुरुआत हुई, ठीक है ना, काय के धर्म, दर्शन, कला एवं साहित्य। और भी जो देश के जो मुद्दे थे, ठीक है ना, गरीब वर्ग के, अमीर वर्ग के, गरीबी, भुखमरी, अकाल, बेरोजगारी, ये सब हमें इस काल की कविताओं में देखने को मिलते थे, जो ऊपर की कविताओं में हमसे छूट गए थे। आधुनिक हिंदी कविता का विकास क्रम हम देखते हैं, इसको छह भागों में बांटा गया है। आधुनिक काल को कितने भागों में बांटा गया है दोस्तों? वर्तमान काल को छह भागों में। सबसे पहला युग है भारतेंदु युग, जो सन 1850 से 1900 तक चला। इसके प्रवर्तक हैं, यानी कि इसके जनक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। इस युग में हमें अंग्रेजों के प्रति विद्रोह देखने को मिलता है, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध देखने को मिलता है। दूसरा बिंदु है द्विवेदी युग। द्विवेदी युग चला सन 1900 से 1920 तक। इसके प्रवर्तक हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। इसमें भी हमें अंग्रेजों के प्रति विद्रोह देखने को मिलता है और अंधविश्वासों का विरोध देखने को मिलता है, स्त्री जागरण देखने को मिलता है, काय में, कविताओं में और निबंधों में, नाटकों में।
और दोस्तों, द्विवेदी युग की खास बात यह है कि इसमें हिंदी में व्याकरण आ, आ गई, यानी कि जो खड़ी बोली थी उसमें उसने व्याकरण सम्मत रूप ले लिया, समझे? यानी खड़ी बोली की शुरुआत भारतेंदु युग से होती है, लेकिन पूर्ण रूप से वो गद्य पद्य में द्विवेदी युग में आई वो, यानी कि खड़ी बोली को व्याकरण सम्मत बना दिया महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। तो अधिक से अधिक कवियों ने ब्रज भाषा को और अवधि को त्याग कर खड़ी बोली को अपना लिया। तीसरा है छायावाद युग। यह युग चला सन 1920 से 1936 तक। इसके प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद। इसमें हमें पूरी प्रकृति का वर्णन देखने को मिलता है। कवि अपने हर्ष और शोक को प्रकृति के माध्यम से व्यक्त करता है। छायावाद का ही एक भेद है रहस्यवाद और इसका ही एक भेद है उत्तर छायावाद। उत्तर छायावाद को हम हालावाद कहते हैं। इसके प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन और रहस्यवाद के प्रवर्तक हैं मलिक मोहम्मद जायसी। अब आता है दोस्तों चौथा काल, प्रगतिवाद। प्रगतिवाद चला सन 1936 से 1943 तक। इसके प्रवर्तक कौन हैं? इसके प्रवर्तक हैं नागार्जुन जी, ठीक है ना। और ये किसके नियम पर चलता है? ये मार्क्स के नियम पर चलता है दोस्तों। और इस काव्य में हम की भावना देखने को मिलती है, यानी प्रगतिवाद में हमें हम की भावना देखने को मिलती है। इसमें पूंजीवाद का विद्रोह किया गया है और गरीबों तथा किसान वर्गों की सा, की सहायता के बारे में कविता लिखी गई है। पांचवा है प्रयोगवाद। प्रयोगवाद चला सन 1943 से 1950 तक। प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं अज्ञेय जी। अज्ञेय जी का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी। ये प्रयोगवाद जो है ये फ्रायड के मनोविश्लेषण पर आधारित है, समझे? और इसमें मैं की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। जब हम काम नहीं आता है तो मैं का तीव्र विस्फोट होता है, समझे? छठा है नई कविता। ये प्रयोगवाद और नई कविता कुंठित हो चुकी है दोस्तों। नई कविता सन 1950 से आज तक चल रही है, ठीक है ना। नई कविता और नई कहानी 1950 से आज तक चल रही है। इसके प्रवर्तक हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। इसमें हमें क्या देखने को मिलेगा? महानगरीय समस्याएं और ग्रामीण समस्याएं। महानगरीय समस्याएं क्या है? ये फांसी लगाना, काला गोरा लंबा छोटा, इस प्रकार के भेदभाव देखने को मिलेंगे आपको। और ग्रामीण समस्याओं में जो ये पूंजीवाद, बैल का मर जाना, गरीबी हो जाना, इस प्रकार के मुद्दे देखने को मिलेंगे। यानी ग्रामीण के मुद्दे भी और शहर के मुद्दे आपको नई कविता में देखने को मिलेंगे। शहर के मुद्दों में आपने देखा होगा लड़के लड़कियां प्यार करते हैं, तलाक ले लेते हैं, लिव इन रिलेशनशिप, यानी कुंठित हो जाते हैं, कुंठा कुंठा से ग्रस्त हो जाते हैं, त्रस्त हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। तो इसी कारण आधुनिक काल का जन्म हुआ और आधुनिक काल में हमें विविध विषय देखने को मिलते हैं। ये आधुनिक काल ना होता तो लोग बाग जागते भी नहीं दोस्तों। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।